अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने अपने पेज को monetization के लिए कैसे अप्लाई करना है, उसके साथ जो W B N form fill करना है वो कैसे अटैच करना है, कैसे उसके साथ नया पे आउट अटैच करना है, ये सारी डिटेल आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो बहुत सारे दोस्त जिनको अभी तक ये नहीं पता कि पेज को कैसे अप्लाई करना है, वो आज की वीडियो पूरी देख लें ताकि वो मिस्टेक ना करें और उनका पेज जल्दी अप्रूव हो जाए। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सारी ऐसी वीडियोस आप तक पहुंच सके। और अगर आप गिव अवे में शामिल होना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, आपने उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और उसकी कोई एक वीडियो पूरी वॉच कर लेनी है, आप गिव अवे में शामिल हो जाएंगे। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे और जाके पेज को अप्लाई करते हैं सही तरीके से। तो चलें लैपटॉप की स्क्रीन पे।
तो हम आ गए हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। तो सबसे पहले मेरे तमाम भाइयों को मेरी तरफ से ईद मुबारक। तो आज हम ये पेज अप्लाई करने जा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे सेटअप ए पे अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है। मैं आज आपके सामने पेज को अप्लाई करके दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा कि आपने कैसे अपने पेजेस को अप्लाई करना है। तो वीडियो के एंड में बता दूंगा कि पेज अप्रूव हो रहे हैं कि नहीं हो रहे और आपको कब अप्रूव करने चाहिए। तो सिंपल नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे न्यू अकाउंट क्रिएट करते हैं। यहाँ पे आप जिस कंट्री का आपके पास पे आउट है आपने वो कंट्री सेलेक्ट करनी है। अगर आपके पास Pakistan का है, Pakistan की वैसे तो एलिजिबल नहीं है लेकिन फिर भी ट्रांसफ़र वाइज का है तो वो वाला सेलेक्ट कर लेना है और जिस कंट्री का वो बनाया वो आपने वो लगा लेना है। तो सिंपल मेरे पास इंडिया की कंट्री है तो मैं इंडिया का सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद अपना नाम लिखूँगा, फर्स्ट नेम, मिडल नेम में आप ऑप्शनल है इसको छोड़ सकते हैं। उसके बाद जो लास्ट नेम है वहाँ पे मैं अपना नाम पुट कर दूंगा। तो जैसे ही यहाँ पे मैं अपना नाम पुट करूँगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मेरे सामने आएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे अपना एड्रेस लिखना है। याद रहे आप एड्रेस अपनी मर्ज़ी से सही लिखना है, बिल्कुल एक्यूरेट एड्रेस लिखना है। आप वैसे रॉन्ग भी लिख सकते हैं, कोई इशू नहीं होता इसमें, ये कोई यूट्यूब की तरह नहीं है। तो सिंपल यहाँ पे मैं एड्रेस भी इंडिया का डाल देता हूँ। याद रहे इंडिया का अगर आप पे आउट लगा रहे हैं तो आपने इंडिया का ही एड्रेस डालना है। उसके बाद हम यहाँ पे सिटी सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे कंट्री रीजन सेलेक्ट कर लेते हैं कि हमारी कंट्री में कौन से रीजन में है और किस तरफ हमारी ये सिटी है। तो सिंपल दिल्ली का मैं पे आउट लगा रहा हूँ तो दिल्ली का लिखूँगा, दिल्ली का पोस्टल कोड लिखूँगा। उसके बाद यहाँ पे आप एक चीज़ देखेंगे कि यहाँ पे मैंने एक जीमेल लिखना है। जी हाँ, जीमेल आप कोई भी लिख सकते हैं, लेकिन याद रहे कि जीमेल आपने वैलिड लिखना है, कोई ऐसा जीमेल नहीं लिखना जिसकी वजह से आपको अप्रूवल ना मिले। उसके बाद आ जाती है गवर्नमेंट टैक्स आईडी। अब ये क्या होती है, इस पर मैं एक डिटेल वीडियो बना दूंगा, लेकिन यहाँ पे आपने अपनी टैक्स आईडी लिखनी है जो कि आपकी कंट्री आपको अलाउ करती है। Pakistan में रहते हुए जो हमारी टैक्स आईडी है वो आईडी कार्ड है, उसके बाद पासपोर्ट है, लाइसेंस है, ये हमारी टैक्स आईडी है। इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में आपको एक अलग तरह की टैक्स आईडी दी जाती है, तो आपने यहाँ पे वो पुट करनी है जैसे कि मैं अभी आपके सामने पुट करूँगा। उसके बाद नेक्स्ट फॉर्म पे जाते हैं तो यहाँ पे हमें डेट सेलेक्ट करनी है, जो हमारी डेट ऑफ बर्थ है।
जहाँ पे हमारा पे आउट लगा हुआ है उस डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से हमने यहाँ पे लिखनी है। डेट ऑफ बर्थ आपने सही लिखनी है जो कि हमारे पे आउट के साथ अटैच है। सेम वही प्रोसेस हमने तीसरे फॉर्म पे करना है। यहाँ पे हमने फिर वही अपना एड्रेस लिखना है जो कि हम इससे पहले लिख चुके हैं। आपने कोई गलत एड्रेस नहीं लिखना, दोनों एड्रेस आपने सेम लिखने हैं। उसके बाद टाउन सिटी और उसके बाद कंट्री रीजन, सेम आपने वही तीन चीज़ें फिल करनी है जो हम पिछले फॉर्म पे करके आए हैं। आपने कोई ऐसी मिस्टेक नहीं करनी जिसकी वजह से आपको इशू बन सके। उसके बाद आपने सेम वही जीमेल लिखना है जो कि पिछले फॉर्म पे मतलब हमने लिखा था। तो ये दोनों फॉर्म तकरीबन एक ही जैसे हैं, हमने सेम इसको फिल करना है, हमने कोई मिस्टेक नहीं करनी। बेशक वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए लेकिन मैं आपको समझाने के लिए डिटेल बता रहा हूँ, मैं वीडियो कट नहीं कर रहा, यहाँ पे क्रो वगैरह नहीं लगा रहा। तो उसके बाद मैं यहाँ पे जीमेल लिख देता हूँ और उसको नेक्स्ट करता हूँ। देखिए यहाँ पे फॉर्म का ऑप्शन नहीं है, ठीक है, पिछले फॉर्म में हमें टैक्स आईडी मांग रहा था। उसके बाद तीसरा फॉर्म हमारे सामने खुल जाता है कंट्री, उसके बाद बैंक अकाउंट। यहाँ पे हम अपना बैंक अकाउंट लगाएंगे जिस बैंक में हमने पे आउट रिसीव करना है, ठीक है। Pakistan में रहते हुए आप अपना बैंक नहीं लगा सकते। पाकिस्तानी कंट्री अभी तक इन स्ट्रीम ऐड के लिए एलिजिबल नहीं है। अगर आपका पेज स्टार से मोनेटाइज है तो आप वहां पे अपना बैंक लगा सकते हो क्योंकि पाकिस्तानी स्टार monetization के लिए एलिजिबल है। उसके बाद यहाँ पे हमने स्विफ्ट कोड लिखना है, उसके बाद स्विफ्ट नंबर लिखना है, अकाउंट नंबर लिखना है। अब स्विफ्ट कोड आपको गूगल से भी मिल जाएगा किसी भी कंट्री का। और यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि ये देखें पेपाल का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपके पास पेपाल है तो आप इन स्ट्रीम ऐड के लिए पेपाल यूज़ कर सकते हो। आप देख सकते हैं नीचे मुझे वो चीज़ शो हो रही है कि अगर आपके पास पेपाल है तो वो अटैच कर ले। तो सिंपल Pakistan में पेपाल भी नहीं है अभी, Pakistan में बहुत आ, मतलब मुश्किल से पेपाल अकाउंट बनता है, वेरीफाइड होता है, तो इसलिए मैं आपको रेकमेंड नहीं करूँगा कि आप Pakistan में रहते हुए पेपाल को यूज़ करें, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है, हमने यहाँ पे ये नीचे हमें ऑप्शन मिल रहा है लिंक बैंक। जैसे ही हम लिंक बैंक पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो कोड है वो हमारा लग चुका होगा। तो ये मैंने गूगल क्रोम से कॉपी किया हुआ था स्विफ्ट कोड, उसको मैंने पेस्ट किया और लिंक बैंक पे क्लिक कर दिया। तो जैसे ही मैंने क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे एक फॉर्म मतलब कोई चीज़ कह रहा है कि अपलोड करो, चूज़ ए फाइल, जिसको हम बोलते हैं WBN form. अब ये आपको कहाँ से मिलेगा, ये आपको फेसबुक वाले खुद देंगे। जैसे ही आप चूज़ फाइल पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपने जितनी भी इंफॉर्मेशन फिल की होगी ना वो सारी इसके अंदर आ जाएगी। आपने सिंपल इसको डाउनलोड कर लेना कुछ इस तरह से। तो ये देख लें मेरे सामने ये डाउनलोड का ऑप्शन आ गया, मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ और यहाँ पे डेस्कटॉप पे सेव कर लेता हूँ। और उसके बाद सेम वही चीज़ इसमें लिखी हुई है जो मैंने अभी पहले फॉर्म फिल किया है, महबूब आलम के नाम पे, दिल्ली कंट्री है, इंडिया कंट्री है और उसके बाद सारा कुछ है। और ये आपको सिग्नेचर करने होंगे, मतलब डॉग सिग्नेचर के ज़रिए, जो कि ऑनलाइन हम सिग्नेचर करते हैं, डिजिटल सिग्नेचर जिसको बोलते हैं, गूगल से ये करने होंगे। तो हमने पहले ही ये करके रखे हुए हैं। वैसे आपने यहाँ से डाउनलोड करने के बाद इस पर सिग्नेचर कर लेने हैं।
उसके बाद हम यहाँ पे इसको अपलोड कर देंगे। जैसे ही अपलोड करेंगे तो नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये देख लें हमारा पेज इन रिव्यू में चला गया है। हमारी जितनी भी इंफॉर्मेशन थी वो कंप्लीट हो गई है, फेसबुक ने उसको एक्सेप्ट कर लिया है। अब हमारा पेज इन रिव्यू में है। फेसबुक एक दिन लेता है, दो दिन लेता है, दस दिन लेता है, हमारा पेज अप्रूव करवा देगा। लेकिन आपको बताता चलूँ कि फेसबुक की अप्रूव अभी नहीं हो रहे, अभी कोई भी भाई Facebook page अप्लाई ना करे। जैसे ही अप्रूव ऑन होगी मैं इसी चैनल पे आपको अपडेट दे दूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सब कुछ क्लियर है, हमारा पेज इन रिक्वेस्ट में है, इन रिव्यू में है, देख लें इन स्ट्रीम ऐड पे। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो इसके एक लाइक कर दें और अगर इससे मतलब आपको कोई मतलब कोई मसला है तो comment section में पूछ लें। मिलते हैं एक और अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।